हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? Welcome to SK creativity. आज मैं आपको एक पुरानी केटल को डेकोरेट करके दिखाऊंगी। मेरे पास एक पुरानी केटल पड़ी हुई थी, कब की, बहुत पुरानी है, कम से कम 30 साल पुरानी होगी। तो इसे मैंने रखा था संभाल के। तो आज मैं इसको एक नया लुक दूंगी क्योंकि बहुत पुरानी है। तो मैंने इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब मैं इस पर पेंट करूंगी। तो वाइट कलर का पेंट लेके थोड़ी सी इसमें शेड थोड़ी चेंज करूंगी। वाइट कलर का तो है, तो ग्रीन कलर थोड़ा सा मिक्स करूंगी, तो लाइट ग्रीन कलर इसका करूंगी मैं। तो अब मैं इसे अच्छे से पेंट करूंगी ताकि इसका लुक बिल्कुल चेंज हो जाए। तो ये लाइट ग्रीन कलर मैं इस पर कर लूँगी अच्छे से। देखना इसका लुक एकदम चेंज हो जाएगा। इसे मैं डेकोरेशन के लिए यूज़ करूँगी, ऐसे सजाने के लिए यूज़ करूँगी। तो इसको एक अच्छा सा लुक दूँगी मैं। ये मैंने इसको पेंट कर लिया है। अंदर की साइड में पेंट नहीं करूँगी क्योंकि अंदर तो इसके ढक्कन ऊपर से आ जाएगा, तो अंदर ऐसे ही छोड़ दूँगी। अब इसका जो ऊपर ढक्कन है उसे भी मैं पेंट कर लूँगी। तो ये मैं दूसरा पेंट कर रही हूँ, तो इसे सूखने के लिए टाइम लगेगा, एक दिन इसे सूखने के लिए छोड़ूंगी। तो ये देखिए, इसको भी मैंने पेंट कर लिया है। अंदर की साइड में इसे भी नहीं करूँगी पेंट क्योंकि ज़रूरत नहीं है अंदर की साइड पेंट करने की, तो क्योंकि वो अंदर ही रहेगा वो वाला पार्ट, तो मैंने बाहर की साइड में इसे पेंट किया है। तो अब मैं इसे सूखने के लिए छोड़ दूँगी। अच्छे से पेंट हो गया है। तो ये देखिए, सूखने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है, बिल्कुल इसका लुक चेंज हो गया। तो अब इसके ऊपर मैं ये फ्लावर कट करके, ये वाला फ्लावर मैं कट करके इसके ऊपर चिपकाऊंगी। तो देखना कैसे लगाती हूँ मैं इसके ऊपर। तो ये जो पेपर है ये वाटर प्रूफ नहीं है, लेकिन मैं इसके ऊपर फेविकोल लगा के, तो ये ऊपर से सारा फेविकोल लगा दूँगी तो वाटर प्रूफ हो जाता है। जब हम गीला वगैरह करेंगे इसको केटल को, तो कोई मतलब ख़राब नहीं होगा ये जो मैं इस पर फ्लावर चिपकाऊंगी। तो ये मैंने फ्लावर कट कर लिए हैं। अब मैं फेविकोल लूँगी।
फेविकोल में थोड़ा सा पानी मिक्स करके थोड़ा सा पानी मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा पानी मिक्स करूँगी क्योंकि ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा पानी मिक्स करके अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और ये मैंने अच्छे से करके अब मैंने जो ये फ्लावर कट किए थे उसे मैं केटल के ऊपर पेस्ट कर दूँगी फेविकोल की हेल्प से। तो ये मैंने इसे ऐसे चिपका लिया, हाथ से दबा दूँगी अच्छे से। और मैं क्या करूँगी कि फेविकोल जो है ऊपर से सारे इस पर लगा दूँगी ताकि ये सील हो जाए और ये एक तरह का जैसे वाटर प्रूफ हो जाएगा। फिर इसमें गीला करके भी कोई फ्लावर हमारा ख़राब नहीं होगा। तो ये हाथ से अच्छे से दबा के बिल्कुल आराम से, नहीं तो ये फट भी जाता है। आराम से इसे दबा के ऊपर से फेविकोल लगा के अच्छे से सील कर दूंगी। और ये दूसरा फ्लावर है, इसे भी मैं ऐसे ही इसके ऊपर पेस्ट कर दूंगी। तो ये मैंने लगा दिया। तो देखना कैसी थी ये केटल पहले और अब कितना अच्छा लग रहा है इसका लुक, बिल्कुल चेंज हो गया, बिल्कुल न्यू लग रही है। ऐसे हमारे जो पुरानी चीज़ें पड़ी होती है हम उनको नया लुक दे सकते हैं चीज़ों को। जब हम एक कोई चीज़ ऐसे कई टाइम तक पड़ी रहती है, वो ख़राब लगती है, तो हम उन्हें न्यू लुक दे सकते हैं। तो जैसे कि मैंने इस केटल को न्यू लुक दिया है तो कितनी अच्छी लग रही है अब। अब इसका सारे मैं इसके ऊपर फेविकोल की हेल्प से इसे सील कर दूंगी। कलर को पेंट भी अच्छे से सील हो जाएगा ताकि धोने से ये ख़राब ना हो। मैंने इसे अच्छे से सील कर लिया है। और इसका जो ये ढक्कन है, इस पर भी मैं छोटे छोटे फ्लावर मैंने कट किए हैं, वो छोटे छोटे फ्लावर इस पर भी मैं लगा दूँगी ऐसे ही फेविकोल की हेल्प से, सेम प्रोसीजर। ऊपर से फिर मैं इसे सील कर दूँगी। ऐसे फेविकोल के से सील कर देती हूँ तो पूरा इसमें शाइनिंग भी आती है और ये वाटर प्रूफ भी हो जाता है। एक मेरे पास मिट्टी का पॉट पड़ा था, वो भी मैंने ऐसे ही पेंट किया, उसकी वीडियो मैं बना नहीं पाई। वो भी मैंने सेम ही किया है, सेम कलर किया उसको भी। तो वीडियो के लास्ट में देखना आप, वो भी दिखाऊंगी मैं आपको। तो ये देखो, ये ऊपर से मैंने इसको अच्छे से सील कर लिया। अब इसे सूखने के लिए छोड़ूंगी, बिल्कुल शाइनिंग आएगी इस पर। तो देखो कितना अच्छा लुक आया है इसका, बहुत अच्छी लग रही है अब तो। तो देखिए अभी सूख गई है, कितनी अच्छी लग रही है।
ये है वो पॉट जो मैंने आपको बताया था, मिट्टी का पॉट, जो मैंने सेम ही इस पर किया है कलर। तो इसकी वीडियो मैं बना नहीं पाई थी, तो ये मैंने इसको यहाँ पे प्लेस किया है। तो देखो कितना सुंदर लग रहा है। आप बताना आपको कैसा लगा है, ये कैसी लगी है केटल। इसका लुक बिल्कुल चेंज हो गया है, बिल्कुल चेंज हो गया, बहुत अच्छी लगी है मुझे तो बहुत अच्छी लगी। आप बताना आपको कैसी लगी। ये ब्लू वाला जो मैंने फ्रेम लगाया पीछे, ये भी मैंने कार्डबोर्ड का बनाया था। इसकी वीडियो मैं बाद में शेयर करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।